हेलो एवरीवन, अब हम स्टार्ट करेंगे इन टेक्स्ट क्वेश्चन पेज 180 के, ठीक है। List any three reasons why you would think that you are sick and ought to see a doctor. If one of these symptoms were present, would you still go to the doctor? Why और why not? मतलब ऐसे कोई भी तीन रीजन बताइए जिसकी वजह से आपको लग सकता है कि आप बीमार हो एंड आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, और क्या अगर इनमें से कोई भी एक सिम्टम प्रेजेंट होगा तब भी आप डॉक्टर के पास जाओगे? कोई केवल एक ही सिम-, अ, मतलब कोई भी एक सिम्टम प्रेजेंट हो तब भी you will go to the doctor, क्यों और क्यों नहीं? सबसे पहली बात तो फर्स्ट चीज जो दिमाग में रखनी है, हेडेक और फीवर। मतलब अगर हर किसी का ऑब्वियसली अलग-अलग आंसर हो सकता है, बट हेडेक अगर होता है ना कई सारी चीजों की वजह से होता है, और साथ में फीवर है तो मतलब ये थोड़ा सा टेंशन वाली चीज है, तो एक बार डॉक्टर को दिखा के इंश्योर हो सकते हैं कि क्या करना चाहिए। शिवरिंग यानी कि ठंड लगना एंड कफ होना, बार-बार खांसी जुकाम होना, तो ये अगर इनमें से कुछ भी है तो डॉक्टर को दिखाया जाएगा। लूज मोशन आपको पता ही है, वो होता है बार-बार बार-बार आपको जो वेस्ट है वो निकालने की जरूरत पड़ रही है और बहुत ही लिक्विड फॉर्म में आ रहा है, so this is loose motion. So यहाँ पे अगर इनमें से कोई भी एक चीज प्रेजेंट होगी तो डॉक्टर को दिखाना बनता है। एंड द रीजन इज क्योंकि ये जो भी सिम्टम्स है ना, इनको लॉन्ग टर्म के लिए आप इग्नोर नहीं कर सकते हो। ये मतलब ऐसी चीजें नहीं है क्योंकि अगर इन पे ध्यान नहीं दिया गया तो it can lead to serious problems, ठीक है। और डॉक्टर, हम लोग तो ऐसे बता नहीं पाएँगे, पर डॉक्टर देख के बता देंगे कि एक्चुअली ये जो प्रॉब्लम हो रही है किस वजह से हो रही है। Even a single symptom is present, one need to consult the doctor to get proper treatment. अगर केवल कोई एक सिम्टम भी प्रेजेंट है तो डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा प्रॉपर ट्रीटमेंट के लिए, ताकि रीजन पता चल जाए और उस चीज को वहीं की वहीं पे एंड कर दें, ठीक है। In which of the following cases do you think the long term effect on your health are likely to be most unpleasant? मतलब इन तीनों केसेस में से ऐसा कौन सा केस है जो लॉन्ग टर्म इफेक्ट करेगा हमको, हमारी हेल्थ को? पहला है if you get jaundice, if you get lice, if you get acne, why? इन तीनों में से कौन से रीजन में बहुत लॉन्ग टर्म इफेक्ट होगा? देखो लाइस और एक्ने जो होते हैं ना वो लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं छोड़ेंगे, अगर आएँगे चले जाएँगे, इस तरह से रहेगा। लेकिन अगर किसी को जॉन्डिस हो जाता है ना तो जॉन्डिस का जो एक्सपीरियंस होता है इट्स वेरी अनप्लीजेंट और बहुत ज्यादा टाइम के लिए ये बॉडी को ना थोड़ा सा अंदर से वीक बना देता है। और हमारा लिवर जॉन्डिस में, अ, काफी अफेक्ट हो जाता है ना, आपको पता ही है लिवर का तो बहुत सारी चीजों का काम है, हमारे जितने भी वेस्ट चीजें हैं उनको अलग कर देना, उसके अलावा हम जो भी मेडिसिन खा रहे हैं हर एक चीज को हमारा लिवर देखता है, सो उस पर बहुत असर पड़ता है और ज्यादा टाइम लगता है रिकवर करने पे इस टाइप की प्रॉब्लम से। जॉन्डिस एक क्रॉनिक डिजीज है जो पूरे बॉडी को अफेक्ट करती है एंड इसको काफी टाइम लगता है क्योर होने में, ठीक है। जॉन्डिस की वजह से लिवर पे असर पड़ता है, साथ में हेयर फॉल होता है, प्लस बॉडी में और भी कई सारे चेंजेस आते हैं जो होता है, और उसकी रिकवरी भी काफी टाइम लेती है। सो इसीलिए अगर किसी को जॉन्डिस हो गया they need to be taken care of, ठीक है, उनका ध्यान रखना जरूरी है।
आई होप ये समझ में आया हो। ये हमने तीनों क्वेश्चन कर लिए हैं सेकंड पार्ट के, सॉरी दोनों क्वेश्चन कर लिए हैं पेज 180 के। ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंटली नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जितनी भी प्लेलिस्ट के लिंक शेयर करें उनको चेक कीजिएगा, या डायरेक्टली चैनल पे जाके भी आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। कोई भी वीडियो आपको अच्छी लगती है, कुछ भी आपको अच्छे से समझ में आता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you so much, have a nice day, I will see you next time in the next video.